जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, पिछले साल चाइना के साथ झड़प शुरू होने के बाद अगर भारत का किसी हथियार को सबसे ज्यादा मजबूत किया गया है तो वो है BrahMos. चाइना के साथ झड़प के बाद Brahmos missile के कई सारे परीक्षण किया गया और मिसाइलों में कई सारे अपग्रेडेशन भी किया गया, जिसके बदौलत मिसाइलों का रेंज तो बढ़ा ही है, साथ में इसका एक्यूरेसी और एक से अधिक प्लेटफॉर्म से लॉन्च किए जाने का कैपेसिटी भी बढ़ा है। BrahMos मिसाइलों को लेके पिछले साल कई सारे परीक्षण के बाद कई सारे नया भी खुलासा किया गया। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि चाइना के साथ झड़प के दरमियान भारत के इन Brahmos मिसाइलों में क्या-क्या नया अपग्रेडेशन हुआ है और किस तरीके से Brahmos मिसाइलों को और ज्यादा घातक और खतरनाक बनाया जा चुका है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, Brahmos missile के आखिरी परीक्षण दिसंबर महीने में किया गया था और ये परीक्षण था BrahMos के नेवल वर्जन का परीक्षण। इस परीक्षण के साथ साथ India के तरफ से Indian Ocean में स्थित बिजी कम्युनिकेशन लाइन के ऊपर अपने पकड़ को और मजबूत किया गया। एक तरीके से देखे तो Brahmos missile का ये परीक्षण Indian Navy का कैपेसिटी को दर्शाता है और ये भी दर्शाता है कि Indian Ocean के अंदर कोई भी देश India को चैलेंज करने से पहले सौ बार सोचे। इवन परीक्षण के बाद Indian Maritime Foundation के vice president Anil Jai Singh के तरफ से भी India TV में एक इंटरव्यू में बयान देते हुए बताया गया कि हमारे लिए इस तरीके के कैपेसिटी का एक मिसाइल का जरूरत है जिससे हम दुश्मन को ये संदेश दे सके कि Indian Ocean के अंदर हमारे साथ पंगा ना ले। इवन दोस्तों, ये परीक्षण कतई ये नहीं दर्शाता है कि Indian Navy के Brahmos मिसाइलों को आखिरी हद तक खतरनाक बना दिया गया है। इन मिसाइलों को अभी भी और ज्यादा खतरनाक बनाने के लिए हर दम काम किया जा रहा है। इवन मिसाइलों के सबमरीन लॉन्च वर्जनों को सक्सेसफुल परीक्षण करने के बावजूद और भी परीक्षण के लिए तैयार किया जा रहा है। दोस्तों, खाली नेवी नहीं बल्कि पिछले साल आर्मी और एयरफोर्स के तरफ से भी Brahmos missile के कई सारे परीक्षण किया गया, जिनमें एक्सटेंडेड रेंज Brahmos missile और एयर लॉन्च Brahmos missile भी शामिल था। एयरफोर्स द्वारा एयर लॉन्च Brahmos missile के लैंड अटैक और एंटीशिप दोनों ही वर्जन को पिछले साल आखिरी के समय में टेस्ट किया जा चुका है। जबकि इसके अलावा आर्मी द्वारा भी अपने अंडमान निकोबार कमांड में Brahmos मिसाइलों को एक आइलैंड से दूसरे आइलैंड तक दाग के यह परीक्षण किया गया कि किस तरीके से दुश्मन के हमले के दरमियान इसे आर्मी अपने जमीनी ठिकानों से भी दाग सकता है और दुश्मन के जहाजों के अलावा जमीनी ठिकानों को भी ध्वस्त कर सकता है। supersonic रफ्तार का इन मिसाइलों का परीक्षण चाइना के लिए एक कड़ी चेतावनी था, जबकि इसके एयर लॉन्च वर्जन के साथ साथ इंडियन एयरफोर्स द्वारा ये भी दिखाया गया कि किस तरीके से इसका इस्तेमाल करके India India के टेरिटरी के बाहर जाके दूर तक दुश्मन के जमीन के अंदर स्थित ठिकानों को ध्वस्त कर सकता है। एक परीक्षण के दरमियान करीबन 3000 किलोमीटर से भी अधिक रेंज में उड़ान भर के Brahmos मिसाइलों को सफलतापूर्वक टेस्ट भी किया गया था। और दोस्तों, इसके लिए पंजाब से सुखोई थर्टी एमकेआई एयरक्राफ्ट ने टेक ऑफ किया था, जबकि बे ऑफ बंगाल के अंदर स्थित एक ठिकानों को Brahmos missile के द्वारा ध्वस्त किया गया था। और दोस्तों, इस साल चाइना के साथ झड़प के बाद इन मिसाइलों के टेस्ट, डिप्लॉयमेंट और डेवलपमेंट को काफी तेज किया गया। सबसे पहले तो झड़प के शुरुआती समय में ही India द्वारा Brahmos मिसाइलों को चाइना से लगे हुए बॉर्डर के नजदीक डिप्लॉय कर दिया गया, जबकि सुखोई थर्टी एमकेआई के साथ Brahmos मिसाइलों को लैस करते हुए एयर लॉन्च वर्जनों को भी चाइना के नजदीक बॉर्डर के आसपास डिप्लॉय किया गया है ताकि ये जरूरत पड़ने पे चाइना के किसी भी मंसूबे को ध्वस्त कर सके और चाइना के कोई भी आर्मर्ड कॉलम को सुपरसोनिक रफ्तार से तबाह कर सके। दोस्तों, Brahmos missile के डिप्लॉयमेंट के बाद इंडिया द्वारा Brahmos missile के टेस्टिंग को शुरू किया गया और ये टेस्टिंग एक के बाद एक जुलाई महीने से शुरू होकर दिसंबर महीने में लगभग हर एक महीने में हुआ, जिनमें साढ़े चार सौ किलोमीटर रेंज का मिसाइल भी शामिल था। Brahmos missile के टेस्ट के अलावा पिछले साल हमें इन मिसाइलों को लेके बड़े खुशखबरी ये भी मिला कि कई सारे देश इन मिसाइलों को खरीदने के लिए तैयार है और भारत को रशिया की तरफ से मिसाइलों के एक्सपोर्ट को लेकर अनुमति भी दे दिया गया है। दोस्तों, ये अनुमति इसीलिए भी जरूरत है क्योंकि ये मिसाइल को भारत और रशिया द्वारा ज्वाइंटली बनाया गया है और मिसाइल के डेवलपमेंट के शर्त के मुताबिक दोनों देश सिर्फ उसी देश को ही एक्सपोर्ट कर सकता है जो दोनों का ही फ्रेंडली हो। और साल के आखिरी खबर के मुताबिक भारत द्वारा संभावित सबसे पहले Brahmos मिसाइलों का एक्सपोर्ट फिलीपीन को किया जा सकता है, जबकि फिलीपीन के अलावा वियतनाम, इंडोनेशिया जैसे देश पहले ही इन मिसाइलों को खरीदने के लिए अपने इंटरेस्ट जता चुका है। जबकि अब सुनने को यह भी आ रहा है कि मिडिल ईस्ट के देश सऊदी अरबिया और यूनाइटेड अरब अमीरात भी भारत से Brahmos मिसाइलों को खरीद सकता है। आर्मी चीफ के सऊदी अरबिया और यूनाइटेड अरब अमीरात के दौरे के दरमियान कई बार चर्चा किया गया कि संभावित इन दोनों देशों की तरफ से भारत के Brahmos मिसाइलों को लेके बातचीत किया जा सकता है, लेकिन अब तक इसे लेके कोई ऑफिशियल खुलासा नहीं किया गया। दोस्तों, Brahmos missile के एक्सपोर्ट को लेकर आपको ये भी बता दूं कि साउथ अफ्रीका और ब्राजील भी Brahmos मिसाइलों को लेकर इंटरेस्टेड है। इवन ब्राजील की तरफ से पिछले साल बयान देते हुए ये भी बताया गया है कि ब्राजीलियन एयरफोर्स में इस्तेमाल होने वाले ग्राइपिन जैसे लाइट वेट एयरक्राफ्टों के लिए Brahmos के एनजी वर्जन जैसे मिसाइलों का जरूरत है और संभावित ब्राजील एनजी मिसाइलों को लेकर इंटरेस्टेड है। दोस्तों, Brahmos एनजी जो है ये Brahmos के एयर लॉन्च वर्जन की तुलना में लगभग आधा वजन के है और लगभग सेम रफ्तार और सेम रेंज का है और इसे इंडियन एयरफोर्स के छोटे आकार के तेजस और राफेल जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों के लिए डेवलप किया जा रहा है। दोस्तों, ये मिसाइल इंडियन एयरफोर्स के फाइटर एयरक्राफ्टों में से हर एक एयरक्राफ्टों में लगाए जाने के लिए तैयार किया जा रहा है और ये इंडियन एयरफोर्स को दुश्मन के टेरिटरी के अंदर लगभग हर एक एयरक्राफ्ट के द्वारा सुपरसोनिक रफ्तार से हमला करने का क्षमता देगा। Brahmos मिसाइलों को लेके ये भी कहा जा रहा है कि कई सारे देश इन मिसाइलों के सबमरीन लॉन्च मिसाइलों को लेके भी इंटरेस्टेड है, क्योंकि ये सुपरसोनिक रफ्तार के मिसाइल है और इसे डिटेक्ट कर पाना काफी मुश्किल है। जबकि दूसरी तरफ चाइना की तरफ से भी पिछले साल Brahmos मिसाइलों को लेकर बयान आया था। बयान के मुताबिक चाइनीज नेवी के पास जो सबसोनिक cruise missile है उसे रोकने का क्षमता भारत के पास तो है, लेकिन भारत के पास जो supersonic cruise missile है उसे रोकने का क्षमता चाइना के पास नहीं है। दोस्तों, अब चलिए जानते हैं Brahmos missile के डेवलपमेंट के बारे में और फिलहाल इंडिया के पास ऐसा कितना मिसाइल है। इंडिया और रशिया द्वारा Brahmos मिसाइलों को ज्वाइंटली डेवलप्ड और प्रोड्यूस करने के लिए 1998 में Brahmos एरोस्पेस नामक एक ऑर्गेनाइजेशन का गठन किया गया था और इसे गठन करने के लिए ज्वाइंटली करीबन 206 मिलियन यूरो खर्चा किया गया था। और दोस्तों, Brahmos एरोस्पेस ही आज Brahmos मिसाइलों को मैन्युफैक्चर और मिसाइलों में अपग्रेडेशन कर रहा है। जबकि ये जो Brahmos एरोस्पेस है इसे टेक्निकली सपोर्ट इंडिया के डीआरडीओ और रशिया के एनपीओ द्वारा किया जाता है। BrahMos एरोस्पेस के बड़े शेयर भारत के पास है, जबकि भारत के जैसा ही शेयर लेकिन थोड़ा छोटे आकार का शेयर रशिया के पास है। BrahMos एरोस्पेस द्वारा बनाया हुआ BrahMos मिसाइलों में से सबसे पहले मिसाइल 2001 में परीक्षण किया गया और उसके बाद इन मिसाइलों को अलग अलग प्लेटफॉर्म के लिए अलग अलग तरीके से डेवलप किया गया और परीक्षण के बाद एक एक करके इंडियन आर्म फोर्सेस में शामिल किया गया। सबसे पहले BrahMos मिसाइलों को Indian Navy में शामिल किया गया, क्योंकि प्राइमरीली इसे सबसे पहले anti ship land attack cruise missile के हिसाब से डेवलप किया गया था, जबकि उसके बाद BrahMos missile के कई सारे नया वर्जन के साथ साथ इसे आर्मी में भी शामिल किया गया और सबसे आखिर में इसे एयरफोर्स के लिए बनाया गया। दोस्तों, फ़िलहाल तो कोई एग्जैक्ट रिपोर्ट नहीं है कि इंडियन आर्म फोर्सेस में कितने BrahMos missile है, लेकिन अगर इनिशियली रशिया और इंडिया के संकल्प को देखें तो आपको पता चलेगा कि दोनों देशों की तरफ़ से 2000 ऐसे मिसाइलों को 10 साल के अंदर तैयार करने का बात कहा गया था। मतलब 2001 से लेकर 2021 तक ऐसे 2000 मिसाइल बनाने का इरादा रखा गया था, जबकि इनमें से ज़्यादातर मिसाइल दोनों देशों के आर्म फोर्सेस में इस्तेमाल करने का बात कहा गया था और कुछ मिसाइलों को एक्सपोर्ट करने का भी इरादा रखा गया था। फ़िलहाल इंडियन आर्म फोर्सेस में आर्मी, नेवी और एयरफोर्स तीनों के पास ही BrahMos missile है। नेवी के द्वारा अपने Rajput class destroyer, Talwar class frigate, Shivalik class frigate, Kolkata class destroyer में जहां पे BrahMos मिसाइलों का इस्तेमाल किया जा रहा है, वहीं पे विशाखापट्टनम क्लास डिस्ट्रॉयर और नीलगिरी क्लास फ्रिगेट में भी BrahMos missile लगाया जाएगा। जबकि रशिया से जो चार स्टेल्थ फ्रिगेट Indian Navy के लिए खरीदा जा रहा है, उसमें भी BrahMos missile लगाया जाएगा। वहीं पे आर्मी के रिपोर्ट को देखे तो आर्मी की तरफ़ से 2007 में सबसे पहली बार BrahMos मिसाइलों को अपने बेड़े में शामिल किया गया। आर्मी द्वारा टोटल तीन BrahMos रेजिमेंट को 861 मिसाइल रेजिमेंट में BrahMos ब्लॉक वन और 881 और 1889 मिसाइल रेजिमेंट में BrahMos ब्लॉक टू मिसाइलों को शामिल किया गया है, जबकि BrahMos ब्लॉक थ्री मिसाइलों को भी शामिल किया जा रहा है, लेकिन कितने संख्या में कौन से रेजिमेंट में कब शामिल किया गया है इसके बारे में कोई जानकारी नहीं दिया गया है। वहीं पे इंडियन एयरफोर्स को देखे तो इंडियन एयरफोर्स फ़िलहाल एक ही एयरफोर्स स्टेशन में BrahMos एयर लॉन्च मिसाइलों को इस्तेमाल करता है और ये दक्षिण भारत में तंजावुर में स्थित है, जहां पे स्क्वाड्रन नंबर 222 में सुखोई थर्टी एमकेआई के साथ एयर लॉन्च BrahMos मिसाइलों को तैनात किया गया है। दूसरी तरफ़ अगर रशिया के देखे तो रशियन नेवी में सर्व करने वाला एडमिरल गोर्शकोव क्लास फ्रिगेट में अपग्रेशन के साथ साथ BrahMos मिसाइलों को शामिल किया जाएगा। दोस्तों, फ़िलहाल रशियन नेवी के जहाजों के हल के डिज़ाइन की वजह से ये कहना पॉसिबल नहीं है कि कितने जहाजों में रशिया BrahMos मिसाइलों को लगाना चाहता है, जबकि रशिया अपने नया जहाजों में BrahMos मिसाइलों को लगाने के लिए तैयार है। वहीं पे दूसरी तरफ़ 2015 में यह भी रिपोर्ट आया था कि रशियन डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ़ से अपने सुखोई थर्टी एस एम एयरक्राफ्टों में BrahMos मिसाइलों को लगाने के लिए तैयारी किया जा रहा है और इसके लिए 2017 से BrahMos एरोस्पेस के साथ रशियन डिफेंस मिनिस्ट्री बातचीत भी कर रहा है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।